हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ सब बढ़िया होंगे और खुश होंगे। तो आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ दो हज़ार तेईस की latest science fiction movie sixty five. कहानी की शुरुआत एक गैलेक्सी से होती है जहां बताया जाता है कि हमारा ब्रह्मांड अनंत है, जहां जीवन की अनंत संभावनाएं मौजूद हैं। और ऐसा ही एक प्लेनेट है सोलैरिस, जिस पर अर्थ जैसे ही जीवन की शुरुआत हुई है। लेकिन अभी कहानी में समय आज से नहीं बल्कि आज से पूरे पैंसठ मिलियन ईयर पहले का है। लेकिन उस समय भी प्लेनेट सोलरिस के लोग इतने एडवांस हो चुके थे कि अब तक वो दूसरे प्लेनेट और गैलेक्सी तक जा सकते थे। यहाँ अब प्लेनेट के मेन कैरेक्टर माइल्स को दिखाया जाता है, जो कि अपनी वाइफ और एक बेटी नेविन के साथ बीच पर आया है। दरअसल नेविन को एक जानलेवा बीमारी होती है, इसका इलाज इतना महंगा है कि माइल्स के पास इतना पैसा ही नहीं है कि वो इसका इलाज करा सके, और इसीलिए माइल्स ने ज़्यादा पैसा कमाने के लिए स्पेस मिशन पर जाने का फैसला किया है, जिसमें वो एज ए पायलट एक साइंटिस्ट टीम को दूर ब्रह्मांड या किसी प्लेनेट पर लेकर जाएगा। लेकिन इस मिशन में पूरे दो साल लगने वाले हैं। और अब यह माइल्स अपनी वाइफ से यही डिस्कशन कर रहा होता है कि अब वो पूरे दो साल तक उनसे दूर रहने वाला है, मगर उसके पास और कोई चारा भी नहीं होता, क्योंकि अब उसे अपनी बेटी को बचाने के लिए ऐसा करना ही होगा। यहाँ अब जाने से पहले नेविन भी माइल्स से कहती है वो इसका इंतजार करेगी और उन्हें सही सलामत वापस आना है। यहाँ अब दो साल पूरे होने को हैं, जहाँ माइल्स अपने स्पेसशिप में है और उसका स्पेसशिप अपने मिशन को पूरा करने के बाद वापस ही सोलरिस ग्रह पर जा रहा होता है। लेकिन तभी अचानक से काफी सारे मेटेराइट उसके शिप से टकराने लगते हैं। इस टक्कर के दौरान माइल्स की आंख खुलती है, जो कि सोया हुआ था। यहाँ वो मैनुअली शिप को संभालने लगता है। जहाँ इस शिप में माइल्स के अलावा बाकी सब साइंटिस्ट अभी अपने अपने स्लीपिंग चैम्बर में क्रायो स्लीप में है। यहाँ पर शिप इतना ज्यादा डैमेज हो गया है कि माइल्स शिप को सामने दिखाई दे रहे प्लेनेट पर लैंड करवाने लगता है ताकि सभी की जान बचाई जा सके। मगर अब तक एस्टेरॉयड के टकराने से सारा स्पेसशिप बुरी तरह से डैमेज हो चुका था और वो किसी तरह से चट्टानों से टकराने लगता है, जिसके साथ स्लीपिंग चैम्बर में मौजूद सारे साइंटिस्ट और उन्हीं के साथ शिप के दोनों एस्केप शटल रास्ते में ही ऊपर से गिरने लगते हैं। अब माइल किसी तरह से शिप को लैंड करवाता है और वो पाता है उसे भी इस बीच काफी चोट आई है। अब खुद को थोड़ा संभालने के बाद माइल बाहर देखने जाता है कि उनका शिप किस तरह के प्लेनेट पर लैंड हुआ है। यहाँ वो पाता है कि ये प्लेनेट हर प्रकार के जीवन के लिए उपयुक्त है, जहाँ पानी, ऑक्सीजन और खाना सब कुछ भरपूर मात्रा में मौजूद है। यहाँ माइल्स का ये शिप पृथ्वी पर क्रैश हुआ था, मगर ये पृथ्वी आज से पूरे पैंसठ मिलियन ईयर पहले की पृथ्वी है, जहाँ अभी तक इंसानी प्रजाति पैदा ही नहीं हुई और यहाँ पर अभी डायनासोर का युग चल रहा होता है। यहाँ माइल्स पाता है कि स्लीपिंग चैम्बर में जितने भी बाकी साइंटिस्ट थे वो सबके सब मारे जा चुके हैं, यानी कि अब सिर्फ माइल्स ही यहाँ पर जिंदा बचा है। यहाँ से माइल्स अपनी सारी सिचुएशन की जानकारी रिकॉर्ड करके अपने बेस एजेंसी को भेज देता है, जहाँ अभी शिप में दो एस्केप शटल भी थे, वो यहाँ से काफी दूर गिर गए थे और उनके बिना माइल्स यहाँ से नहीं निकल सकता।
यहाँ माइल्स हार मान चुका था और यहाँ वो खुद को मारने का ही सोचता है, लेकिन इसी बीच उसे अपनी बेटी याद आती है और वो उसकी वीडियो देखने लगता है क्योंकि उसे पूरे दो साल हो चुके हैं और उसे दूर हुए। तभी माइल्स पाता है कि एक स्लीपिंग चैम्बर अभी भी एक्टिव है, यानी कि उसमें जो भी है वो जिंदा होगा। यहाँ से माइल्स उसे ढूंढने लगता है, जहाँ उसे चैम्बर में एक छोटी सी लड़की मिलती है। हालांकि ये चैम्बर शिप से दूर गिरा होता है, तो माइल्स किसी तरह से उसे वापस से शिप में लाता है और उस बच्ची से पूछने लगता है कि वो कौन है, मगर उस लड़की की लैंग्वेज माइल्स से अलग थी तो माइल्स कुछ समझ नहीं पा रहा था। यहाँ शिप के टूटने के साथ ही ट्रांसलेटर भी बर्बाद हो गया था। तो माइल्स स्लीपिंग चैम्बर के पेपर से जानता है कि इस लड़की के नाम कोवा है। यहाँ अब सुबह हो जाती है, जहाँ माइल्स बाहर जाता है और आसपास की जगह देखने लगता है कि उसका स्पेस शटल कहाँ गिरा है, जहाँ अब उसे बड़े बड़े डायनासोर के कंकाल पड़े हुए मिलते हैं। इसके अलावा आसपास वोल्केनो भी फटने वाले थे। अब यहाँ से माइल्स अपने एडवांस जी पी एस गैजेट से पता करता है कि वो शटल यहाँ से पंद्रह किलोमीटर दूर एक पहाड़ पर गिरा हुआ है, जिससे वो यहाँ से निकल सकता है। तभी माइल्स पर एक छोटा डायनासोर भी अटैक कर देता है, लेकिन माइल्स किसी तरह से उसे मारकर वापस से शटल में जाने लगता है, जहाँ वो छोटी लड़की भी बाहर आ गई थी। अब यहाँ से माइल्स किसी तरह से उस लड़की को समझाने लगता है कि तुम यहाँ से पंद्रह किलोमीटर दूर एक पहाड़ पर जाना होगा, जिससे वो स्पेस शटल लेकर यहाँ से निकल सके। मगर यहाँ वो लड़की समझाती है कि दरअसल इन स्लीपिंग चैम्बर में उनके माता पिता भी हैं, तो वो उनके बिना कहीं नहीं जाएगी। यहाँ माइल्स को पता था कि बाकी कोई भी जिंदा नहीं बचा, यानी कि वो भी मारे जा चुके हैं, मगर वो झूठ बोल देता है कि वो दोनों ऊपर पहाड़ पर है। इसके बाद कोवा साथ में चलने के लिए मान जाती है और माइल वहाँ से अपने एडवांस गन और कुछ बॉम्ब लेकर ऊपर पहाड़ पर चढ़ने के लिए पैदल ही निकल पड़ता है। अब ये पंद्रह किलोमीटर का रास्ता आसान नहीं था, क्योंकि पैंसठ मिलियन साल पहले पृथ्वी पर डायनासोर से लेकर विभिन्न प्रकार के खतरनाक जीव होते थे, जो कि अब माइल्स के लिए एलियन थे। यहाँ से माइल्स कोवा को लेकर रास्ते में अपने डिवाइस से समझाने लगता है कि क्या क्या चीजें वो खा सकते हैं और क्या क्या नहीं। और यहाँ से थोड़े ही आगे जाने पर दोनों को कई छोटे छोटे क्रिएचर मिलते हैं जो माइल्स पर अटैक कर देते हैं, मगर चूंकि माइल्स के पास उसके आधुनिक हथियार थे, जिससे वो खुद को और कोवा को बचा लेता है। यहाँ अब दोनों काफी दूर आ गए थे, जहाँ रास्ते में दोनों पानी भी पीते हैं और उसके बाद माइल अब एक पेड़ के ऊपर चढ़कर अपने जी पी एस गैजेट से अपने और स्पेस शटल के बीच बची हुई दूरी मापने लगता है, मगर तभी उस पेड़ की टहनी टूट जाती है और माइल सीधा नीचे गिरता है, जिससे उसका एक हाथ काफी घायल हो गया था। वहीं उसके गिरने की आवाज से कई बड़े बड़े डायनासोर उसकी तरफ आने लगते हैं। यहाँ माइल्स किसी तरह से अपने एडवांस गन से उन्हें मारने लगता है, जबकि पीछे से कोवा वहाँ से दूर भाग जाती है। लेकिन कोवा पाती है वहाँ भी वही सारे छोटे छोटे डायनासोर हैं जो कि अब उसे खाने के लिए उसे पकड़ने लगते हैं, लेकिन माइल्स आखिरी वक्त पर आकर उसे बचा लेता है। यहाँ से माइल कोवा को उठाकर आगे भागने लगता है, क्योंकि कोवा को देखकर माइल को अपनी बेटी नेवन की याद आ जाती है, जिसे कि दो साल पहले वो अपने प्लेनेट सोलारिस पर छोड़कर आया था। यहाँ अब तक शाम हो चुकी थी और अब माइल कोवा को लेकर एक गुफा में जाता है, जहाँ आज रात दोनों को रुकना होगा। यहाँ पर माइल फिर से अपने जी पी एस डिवाइस से लोकेशन को चेक करता है, मगर यहाँ पर माइल जो देखता है उससे उसकी मुश्किलें और ज्यादा बढ़ने वाली थी, दरअसल स्पेस में माइल का स्पेसशिप जिन एस्टेरॉयड से टकराया था वो सीधा पृथ्वी की ओर आ रहे थे और उनके पृथ्वी से टकराने में अब सिर्फ कुछ ही घंटों का फर्क बचा है। इसके बाद पृथ्वी के जीवन का काफी ज्यादा हिस्सा हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा। दरअसल ये वही समय होता है जब हमारी पृथ्वी पर पैंसठ मिलियन साल पहले सच में एक एस्टेरॉयड टकराया था और उसमें सारे डायनासोर और सभी बड़े जीव मारे जाते हैं और कई सालों के लिए पृथ्वी धूल का गुब्बारा बनकर स्पेस में चक्कर काट रही थी। अब माइल यही बात कोवा को भी समझाता है कि उन्हें सुबह जल्दी से यहाँ से निकलना होगा, लेकिन तभी वहाँ पर एक बहुत बड़ा डायनासोर दिखाई देता है। इससे बचने के लिए दोनों गुफा के ज्यादा अंदर जाने लगते हैं, लेकिन आगे का रास्ता काफी ज्यादा सकरा था। तब माइल उसे एक बॉम्ब से उड़ा देता है, जिससे पहले कोवा उसके अंदर जाते हुए गुफा से बाहर निकल जाती है, मगर माइल वहाँ से बाहर निकल पाता कि उससे पहले एक डायनासोर उस पर अटैक कर देता है और माइल्स उसे किसी तरह से मार देता है और फाइनली वो भी गुफा से बाहर निकल जाता है। मगर अब यहाँ उसे कोवा नजर नहीं आती। यहाँ से वो आगे जाकर वो ढूंढने लगता है, जहाँ वो पाता है कि अब एस्टेरॉयड और तेजी से पृथ्वी की ओर आ रहे हैं तो उन्हें जल्दी से यहाँ से निकलना होगा और माइल तेजी से भागने लगता है। मगर इसी बीच माइल गलती से एक दलदल में गिर जाता है और धीरे धीरे उसके अंदर जाने लगता है। यहाँ से वो कोवा को आवाज लगाने लगता है, इससे कोवा आकर आखिरी वक्त में माइल्स को अंदर से निकाल लेती है। यहाँ से बाहर निकलने के बाद माइल कोवा को समझाता है कि उनके पास ज़्यादा वक्त नहीं है, सो दोनों जल्दी से यहाँ से निकलने लगते हैं और शाम होते होते दोनों फाइनली किसी तरह से स्पेस शटल तक पहुंच जाते हैं। यहाँ माइल फाइनली जानकर खुश होता है कि ये शटल बिल्कुल ठीक है और ज़्यादा डैमेज नहीं हुआ है, इसीलिए दोनों यहाँ से निकल सकते हैं। लेकिन काऊ तो यहाँ अपने माता पिता को ढूंढने लगती है, जिसके बारे में माइल ने उसे झूठ बोला था। यहाँ उसे पता चल जाता है कि बाकी स्लीपिंग चैम्बर भी अब तबाह हो चुके हैं और उसके माता पिता भी उसमें मारे गए हैं। यहाँ माइल कोवा को बताता है उसने उसे झूठ बोला ताकि वो उसे बचा सके। यहाँ वो कोवा को अपनी बेटी नेविन की फोटो दिखाता है और कहता है उसकी बेटी जिसके इलाज के लिए वो इस मिशन पे आया था वो अभी दुनिया में नहीं है, उसकी पहले ही मौत हो चुकी है और उसके आखिरी पलों में वो उसे बहुत दूर इस वीरान स्पेस में भटक रहा था। लेकिन अब तुम मेरे साथ हो और मैं तुम्हें बचा सकता हूँ। यानी कि नेविल माइल के वापस लौटने से पहले ही मर चुकी है और माइल जब बार बार उसकी वीडियो देख रहा था तो सिर्फ उसे याद कर रहा था। यहाँ अब काओ उसकी बात मान जाती है और दोनों फाइनली स्पेस शटल में बैठ जाते हैं ताकि यहाँ से निकल सके। लेकिन अब तक एस्टेरॉयड पृथ्वी से टकराना शुरू हो चुका था और इससे पहले कि माइल शटल को स्टार्ट कर पाता उसके पहले एक एस्टेरॉयड के टकराने से उनका शटल सीधे नीचे जाकर गिरता है और वहां पर दो डायनासोर भी उनको नोटिस कर लेते हैं और उन्हें मारने के लिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन यहाँ से माइल्स उन्हें चकमा देने के लिए अकेला ही शिप से बाहर भागता है, जिस बीच वो अपनी गन से एक डायनासोर को मार देता है, मगर दूसरा डायनासोर अभी भी जिंदा था और वो उसे मारने ही वाला था क्योंकि माइल्स के गन की पावर अब खत्म हो चुकी थी। लेकिन तभी शिप से काऊ माइल्स की बेटी का होलोग्राम दिखाकर उसका ध्यान भटकाती है। इससे मौका पाकर माइल्स यहाँ से दूर फील्ड में भागने लगता है, जहाँ डायनासोर उसके पीछे पीछे जा रहा था और यहाँ पर एस्टेरॉयड और तेजी से गिरने लगे थे और आसपास के सारे वोल्केनो भी फटने लगे हैं, जहाँ माइल्स उसी डायनासोर को अपने पीछे पीछे वोल्केनो तक ले आता है। जिस बीच उस डायनासोर के ऊपर कुछ लावा भी गिरता है, मगर डायनासोर इससे और भी ज्यादा गुस्सा हो जाता है और अब माइल्स आगे भी नहीं जा सकता था और वो डायनासोर माइल्स को मारने ही वाला था कि तभी काऊ आ जाती है और उस डायनासोर की आंख पर वार करती है, जिससे वो डायनासोर खुद ही वोल्केनो के ऊपर आ जाता है और वोल्केनो के फटने पर ढेर सारा लावा डायनासोर पर गिर जाता है और वो डायनासोर वहीं पर मारा जाता है। यहाँ से माइल्स और कोवा दोनों ही जल्दी से स्पेस शटल में आ जाते हैं और माइल्स शटल से जल्दी एस्टेरॉयड से बचते हुए किसी तरह से पृथ्वी के एटमॉस्फेयर से बाहर आ जाता है, जहां पृथ्वी पर काफी बड़े बड़े एस्टेरॉयड पृथ्वी से टकरा चुके थे और पृथ्वी अब पूरी तरह से तबाह होने लगती है। लेकिन ये दोनों अब सेफ थे और माइल्स अपने होम प्लेनेट सोलरिस की तरफ जाने के लिए निकल पड़ता है और यहीं पर ये मूवी समाप्त हो जाती है। I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।